नमस्कार दोस्तों, जो आपने किया है उसका अंजाम आपको हर हाल में भोगना ही पड़ेगा। अगर आप किसी का दिल दुखाते हो या अगर आप किसी के साथ बुरा करते हो तो देर से ही सही, लेकिन कभी ना कभी आपको आपके कर्मों का फल भोगना पड़ेगा। आइए इस बात को हम एक कहानी की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। गौतम बुद्ध हर दिन की तरह उस दिन भी सभा कर रहे थे। तब तक एक ने उनसे पूछा कि गौतम बुद्ध कर्मों का फल कैसा मिलता है, कृपया इस बारे में आप मुझे समझाएं। गौतम बुद्धा कहते हैं, एक समय के बाद रामू और श्यामू नाम के एक गांव में दो भाई रहते थे। यामू अक्सर रामू को देखकर जलता था क्योंकि रामू स्वभाव से बहुत अच्छा था, लेकिन श्यामू का स्वभाव ऐसा नहीं था। उसके दिल में दूसरों के लिए कोई दया नहीं था। वह हमेशा दूसरों का अनादर करता और उन्हें नुकसान पहुंचाता रहता था। धीरे धीरे काफी वक्त गुजर गया। रामू श्यामू के माता पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे। रामू ने खूब अच्छे से उनका अंतिम संस्कार किया और गांव वालों को भोजन के लिए आमंत्रित किया और ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देकर उनको विदा दिया। वह हर साल माँ बाप की बरसी के लिए राम हर साल पंडितों को दान देता और भोजन कराता, लेकिन श्याम को यह बात पसंद नहीं। वह उसे अभी भी देखकर जलता। अगले साल रामू ने राजा को बुलाया और राजा के सामने पूरे गांव को खाना खिलाया और दान दिया ताकि उसे माँ बाप स्वर्ग में खुश रह सके। यह सब देखकर राज श्याम से बोलते हैं, श्यामू तुम्हारा भाई तुम्हारे माँ बाप के लिए इतना कुछ करता है, तुम यह सब क्यों नहीं करते? क्या तुम्हें समझ नहीं है, है कि तुम भी अपने माँ बाप के लिए कुछ ऐसा ही करो। शाम में कुछ नहीं बोला और वहां से चला जाता है। वह इस बात को लेकर गुस्सा होता है कि आज रामू की वजह से उसकी राजा ने बेइज्जती कर दी। वह अपने अपमान का बदला लेने के बारे में सोचता है और अगले दिन एक ढोंग करना शुरू करता है। नगर के सामने जोर जोर से चीखने लगता है, मेरे माँ बाप मेरे सपने में आए थे, वह स्वर्ग में खुश नहीं है, है वह चाहते हैं कि कोई उन्हें वहां जाकर खाना बना के खिलाए, वह तभी खुश रहेंगे। उन्होंने मुझे सपने में कहा था जो रामू को मेरे पास भेज दो, वो उनकी बहुत सेवा करता है, वह इसके साथ बहुत खुश रहेंगे। राजा कहते हैं, यह तो अच्छी बात है, लेकिन इसके लिए तो रामू को मरना पड़ेगा। रामू को सब समझ आता है, यह सब कहीं ना कहीं उसको फंसाने की चाल है, लेकिन वह कहता है, चलो इसी बहाने में जरूर सेवा करके दिखाऊंगा। रामू मरने को तैयार हो जाता है। वह राजा से कहता है, राजा आप अगले दिन नदी किनारे एक नाव का बंदोबस्त कराएं, मैं नाव से कूदकर नदी में अपनी जान दे दूंगा और फिर मैं स्वर्ग में जाकर माँ बाप की सेवा करूंगा। राजा कहते हैं, ठीक है, अगले दिन यह सारे बंदोबस्त कर दिए जाएंगे। रामू नदी से कूद जाता है और सरेगा में सबको पता लग जाता है कि अब राम इस दुनिया में नहीं रहा, अब वह भी माँ बाप की सेवा करने के लिए स्वर्ग चला गया। श्यामा बहुत खुश था कि उसका इकलौता भाई दुनिया में नहीं रहा।
जो भी राजपाट और जमी है अब वह सब उसका मालिक बनेगा। धीरे धीरे काफी दिन गुजर चले। एक दिन अचानक से राजा के दरबार के बाहर रामू बैठा होता है और जोर जोर से रो रहा होता है। राजा के सिपाही दरबार में ले जाते हैं और बोलते हैं, यह चमत्कार कैसे हुआ, तुम जिंदा कैसे हो, यह सब क्या बला है। फिर राम बताता है, मैं स्वर्ग में गया था, मैंने वहां देखा, लेकिन मेरे बाबा अब भी खुश नहीं हैं, है वह मेरे पर गुस्सा हो रहे थे। उन्होंने मुझसे बोला, तुम्हें वैसे खाना बनाने भी नहीं आता, तुमसे अच्छा तो श्याम है, वह अच्छा खाना बनता है, इसलिए तुम जाओ और तुम उसे भेज दो। राजा श्याम को बुलाते हैं और सारी बात बता देते हैं कि तुम्हारे भाई ने तुम्हारे माँ-बाप के लिए इतना त्याग किया है, लेकिन अब तुम्हारी बारी है, क्या तुम उनके लिए ऐसा कुछ नहीं करोगे? शाम को अब ना चाहते हुए भी आखिर यह काम करना ही पड़ा है। अगले दिन फिर से सारी तैयारी कराई जाती है, लेकिन राम ने सोचा कि अगले दिन में जाऊंगा ही नहीं, अगले दिन में शहर छोड़कर कहीं चला जाता हूँ। फिर राम ने राजा को सारी बात बता दी थी। दरअसल वह जिंदा कैसे बचा, उसने पहले ही मछुआरे से अपनी बात कह रही थी कि वह उसकी जान बचाएगा। मछुआरे उसकी जान बचाई और वह एक महीने तक नगर के बाहर रखा और सही वक्त आने पर राजा के दरबार में उपस्थित हुआ। वह वैसा सिर्फ उसको सबक सिखाने के लिए करना चाहता था। राजा बोले, चलो अच्छी बात है, लेकिन उधर श्यामनगर छोड़ने का प्लान बना चुका था कि अगली सुबह वह वहां नहीं जाएगा। वह रात के अंधेरे में घर छोड़कर भाग लेता है। सिपाही उसे देख लेते हैं और उसे रोकते हैं। वह द्वारपाल के साथ लड़ाई करता है और एक को धक्का देकर वहीं गिरा देता है और पत्थर पर गिरने की वजह से उसे सिर को चोट लग है और एक सिपाही वहीं मर जाता है। आखिरकार यह सारी बात राजा को पता लग जाती है। राजा उसे माफ करने वाले थे, लेकिन वह अब और गुस्सा हो जाते हैं। फिर अगली सुबह उसे नाव से वैसे धक्का दे दिया जाता है और वह उस नदी में डूब जाता है। अब उसे अपनी गलती का बहुत अफसोस होता है कि यह सब उसने यह क्या किया। जिंदगी की आखिरी मौके पर भी वह दूसरों का बुरा ही करना चाहा और आखिर में उसे भी अपने जान से हाथ धोने पड़े। तब गौतम बुद्ध समझाते हैं, कर्मों का फल ऐसा ही होता है, बुरे इंसान को आखिरी वक्त तक सही और गलत की पहचान नहीं होता। जिंदगी ऐसी ही नहीं चलती, जिंदगी समझने की चीज है। उसने महात्मा से पूछा, कर्म कैसे बनते हैं? फिर महात्मा ने बोला, अच्छे कर्म के बनने से पहले हमें इस पर ध्यान देने की जरूरत है कि आखिर अच्छे कर्मों बनने का सबसे पहला पड़ाव क्या है। मनुष्य के द्वारा की जाने वाले सभी कर्म उसके विचारों से निर्मित होते हैं। हमारी सकारात्मक या नकारात्मक सोच विचारों को जन्म देती है और वही विचार कर्म बनते हैं। इस तरह सोच सकारात्मक होने पर ही अच्छे कर्मों का निर्धारण हो सकता है। उसने फिर महात्मा से पूछा, पाप का फल कब मिलता है?
फिर महात्मा ने बोला, पाप का फल किए गए कर्म पर निर्भर करता है। यदि आपके द्वारा किए गए कार्य बुरे हैं और वह अच्छे कर्मों की तुलना में अधिक है तो इसका फल आपको अगले जन्म में भोगना पड़ेगा। यदि बुरे कर्म कम है तो इसका भुगतान आपको इसी जन्म में करना होगा। इस प्रकार यह चक्र चलता रहता है। जब तुम जिंदगी को समझते हो तब तुम खुद को समझ पाते हो। तुम तभी देखोगे कि इस दुनिया में जितने भी जीव जंतु पेड़ पौधे हैं सब तुमसे जुड़े हैं। उनकी रक्षा करना, उनके बारे में अच्छा सोचना और उनका भला करना भी तुम्हारी जिम्मेदारी है। जब तुम दूसरों के लिए अच्छा करते हो तो बदले में तुम्हारे लिए भी अच्छा होता है, लेकिन जब तुम किसी दूसरे का बुरा करते हो और तुम्हें लगता है कि तुम्हारे साथ बुरा नहीं होगा और हो सकता है कि शायद उस वक्त तुम्हारे साथ बुरा ना भी हो, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, कभी ना कभी तुमको उसका हर्जाना भुगतना ही पड़ता है। इसीलिए तुम्हें यहाँ पर किसी का बुरा करने का कोई हक नहीं है, है तुम्हें यहाँ पर किसी के साथ गलत व्यवहार करने का कोई हक नहीं है, है क्योंकि कर्मों का फल कभी ना कभी मिलता ही है। बाकी अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इस Video को लाइक, शेयर और comment करें और ऐसी कहानी सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।